हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का मेरे यूट्यूब चैनल Dozy learner पे। तो आज से मैं आप लोगों को uksssc और ukpsc के पेपर सेट कराने जा रही हूँ, जिसमें कि हमारे पूरे हंड्रेड क्वेश्चंस होंगे, जिसमें जैसा कि हमारा ukpsc और uksssc का पैटर्न है उसी पैटर्न पे ये बेस्ड होंगे। क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं uttarakhand में, दूर गांव में जो रहते हैं, या फिर बहुत सारे ऐसे छोटे-मोटे जो शहर हैं वहाँ भी पेपर सेट की सुविधा उपलब्ध नहीं है। तो जो लोग पेपर सेट मारना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। मैं इसमें सॉल्यूशन भी साथ-साथ में बताए जा रही हूँ और इसके बाद मैं इसका जो पीडीएफ है वो मैं ऑनलाइन आपको प्रोवाइड करवा दूँगी। तो सबसे पहले हम शुरुआत करेंगे सामान्य हिंदी से, क्योंकि, अ, जो इसमें पूरा uksssc का जो सिलेबस होता है, जो पैटर्न होता है, उसी के बेस्ड पे ये है। तो पहला हमारा हिंदी है, तो इसमें हिंदी के मैं क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन बताऊंगी। तो ये है, जो स्त्री को, जिस स्त्री को उसका पति छोड़ दे, इस वाक्यांश के लिए एक शब्द है। तो जिस स्त्री को उसका पति छोड़ दे उसको कहते हैं परित्यक्ता। सेकंड क्वेश्चन है, इनमें से शुद्ध वाक्य क्या है। तो मैं पूरे ऑप्शन नहीं पढ़ूंगी आपको, अ, क्योंकि ऑप्शन इसमें सारे दिख रहे हैं, आप यहाँ से देख सकते हैं, क्योंकि वीडियो ऐसे में लंबी हो जाएगी, इसलिए मैं जल्दी जल्दी ख़त्म करूँगी। तो इनमें से शुद्ध वाक्य है, इसका ऑप्शन है डी, वह बीस दिन तक भूखा रहा, ये शुद्ध वाक्य है। तीसरा क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन, अ, किस शब्द की मुद्रा का अर्थ समाहित नहीं है। इसमें है आंसर सी, मदिरा। चौथा क्वेश्चन है, बगुला भगत होना, इस मुहावरे का सही अर्थ, इसका ऑप्शन है पाखंडी होना, यानी ऑप्शन बी। पांचवा क्वेश्चन है, सही विकल्प का चयन करके अधूरी लोकोक्ति का पूरा कीजिए। जहां देखी तवा परात, यानी वहीं गुजारी सारी रात। जहां देखी तवा परात वहीं गुजारी सारी रात। छठवां क्वेश्चन है, जब वाक्य लिखते समय कोई ऐसा पद जो उस वाक्य में आना आवश्यक है लेकिन लिखने में छूट जाए, उसे लिखने के लिए किस चिन्ह का प्रयोग करते हैं। तो उसे लिखने के लिए हंस पद चिन्ह का प्रयोग करते हैं, इंपॉर्टेंट है। सातवां क्वेश्चन, वह चोर से डरता है, इस वाक्य में कौन सा कारक है। तो इसका, अ, जो सही आंसर है वो है करण कारक। अ, आठवां क्वेश्चन है, इनमें से संयुक्त स्वर कौन सा है। तो इसमें संयुक्त स्वर है ओ। स्व-, नौवां क्वेश्चन है, स्वर रहित अथवा स्वर सहित व्यंजन को कहते हैं वर्ण। इनमें से मूल स्वर नहीं है, वो है बी यानी ए। अ, इनमें से ओठों के स्पर्श से बोले जाने वाले वर्ण हैं, वो है उ, उ, प, व वर्ग। अ, बारहवां क्वेश्चन है, इनमें से किसका उच्चारण स्थल कंठोस्थ है। तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है ओ, औ, औ, सॉरी, ऑप्शन नंबर सी औ। अ, तेरहवां क्वेश्चन है, इनमें से व्यंजन महाप्राण है भ। इनमें से लुंठित व्यंजन महाप्राण है वो है रॉ। उच्चारण शब्द का संधि विच्छेद है, तो उच्चारण शब्द का संधि विच्छेद है ऑप्शन नंबर बी उच्च धन चारण। ज्वार का विलोम शब्द है, ज्वार का विलोम है भाटा।
सत्रहवां क्वेश्चन है, निर्माण, निवाण, श्रुतिशम भिन्नात्मक शब्दों का अर्थ है, वो है ऑप्शन नंबर ए, बनाना मोक्ष। अठारह क्वेश्चन है, द्रौपदी का पर्यायवाची नहीं है। याज्ञसेनी भी है, पांचाली भी है, कृष्णा भी है, सुभद्रा पर्यायवाची नहीं है। उन्नीसवें का है, निम्नलिखित में से कौन सी रचना रेखा चित्र है? तो ये है पथ के साथी। घुमक्कड़ शास्त्र यात्रा वृत्त में लेखक हैं, वो है राहुल सांकृत्यायन। अब हमारा दूसरा सेशन स्टार्ट होता है, वो है उत्तराखंड का सामान्य अध्ययन। इसमें इक्कीसवां क्वेश्चन है, देवेंद्र मेवाड़ी को बाल साहित्य पुरस्कार 2022 में किस रचना हेतु दिया गया? तो वो है नाटक नाटक में विज्ञान। बाईसवां क्वेश्चन है, नैनीताल जनपद का गठन किस कुमाऊं कमिश्नर के समय हुआ था? वो है अरसरकिन। तेईसवां क्वेश्चन है, अठारह सौ नब्बे में लाइसेंस नीति किसके समय लाई गई? वो है ग्रीक। उन्नीस सौ छप्पन में मलारी से महापाषाणीय समाधान खोजने का श्रेय किसे जाता है? वो जाता है शिवप्रसाद डबराल। पलेठी शिलालेख में किस प्राचीन राजवंश का उल्लेख मिलता है? तो ये मिलता है आपको कल्याण वर्मन का राज्य। छब्बीसवां क्वेश्चन है, लाखों उड्यार से सात मानव आकृतियों की खोज किसने की थी? तो इसका जो सही ऑप्शन है वो है option number D, Yashwant Singh Kathot. सत्ताईसवां क्वेश्चन है, उत्तराखंड में नई पर्यटन नीति की घोषणा कब हुई? तो ये हुई थी अट्ठाईस सितंबर 2018। अट्ठाईसवां क्वेश्चन है, उत्तराखंड जल नीति का अस्तित्व कब आया? तो यह है 21 दिसंबर 2019। प्रीतम भरतवाण जागर ढोल सागर अकेडमी कहाँ है? तो ये है देहरादून में। उत्तराखंड में जीडीपी की तर्ज पर जीईपी लागू करने की घोषणा कब हुई? तो वो हुई बी, यानी 5 जून 2021। तेईसवां क्वेश्चन है, उत्तराखंड ग्राम विकास एवं पलायन आयोग का नया नाम क्या रखा गया है? तो वो है पलायन निवारण आयोग। बत्तीसवां क्वेश्चन है, विलियम फ्रिंच उत्तराखंड के किस परमार राजा के समय से आया? तो वो आया था हमारे मानशाह। जय हिंद शब्द के प्रथम प्रयोगकर्ता किसे माना जाता है? वो है राम सिंह धोनी। अठारह सौ तैतालीस में गढ़वाल के किस क्षेत्र में चाय फैक्ट्री लगाई गई? तो वो लगाई गई थी गडोली में। पैंतीसवां क्वेश्चन है, गढ़वाल में आधुनिक किसान आंदोलन का जनक किसे माना जाता है? गोपाल सिंह राणा। राज्य खेल पुरस्कारों में सर्वप्रथम देवभूमि शब्द कब जोड़ा गया? तो वो जोड़ा गया 2015 में। सैंतीसवां क्वेश्चन है, हॉकी खिलाड़ी सैयद अली का संबंध किस जिले से है? वो है Nainital. Himalaya action and research centre हाक की स्थापना कब हुई?
तो हार्क की स्थापना हुई है उन्नीस सौ अट्ठासी में। गायत्री शक्तिपीठ की स्थापना श्री राम शर्मा ने कब की थी? वो की थी 1971 में। भुवनेश्वरी महिला आश्रम की स्थापना 1977 में स्वामी मनमंथन द्वारा कहाँ की गई थी? टिहरी में। गैरसैंण किस नदी के तट पे है? तो वो है पश्चिमी रामगंगा। और बड़ादित्य सूर्य मंदिर कहाँ है? वो है कटारमल। उत्तराखंड न्यायिक एवं विधिक अकेडमी कहाँ है? तो ये है भवाली में। और 2021 में वन रिपोर्ट के आधार पर उत्तराखंड में रिकॉर्डेड वन प्रतिशत कितना है? तो ये है इकहत्तर दशमलव ज़ीरो पाँच प्रतिशत। पैंतालीसवां क्वेश्चन है, गढ़वाल में वीरगति को प्राप्त करने वालों के सम्मान में किया जाने वाला नृत्य, वो है रणभूत। सोना तथा बाल्टी ग्लेशियर उत्तराखंड के किस ज़िले में है? वो है पिथौरागढ़ में। पैठानी का राहु मंदिर कहाँ स्थित है? वो पौड़ी में है पैठानी। उमा नारायण मंदिर रुद्रप्रयाग। जड़ी बूटी शोध विकास संस्थान, वो ये है गोपेश्वर में चमोली। उत्तराखंड का प्रथम थैलेस गार्डन थैलोफाइटा कहाँ स्थापित किया गया? ये है मुंशियारी में। सांस्कृतिक घरौट उड़ घुघुती उड़ गद्यांजलि किसकी रचना है? तो ये है शेर सिंह पांगती। इक्यावन इक्यावन ये क्वेश्चन है, बावन क्वेश्चन है। सुलेहमान सिकोह को औरंगज़ेब को सौंपने वाला पंवार शासक है, तो वो है मेदिनी शाह। तिरपनवा क्वेश्चन की ओर हम जाएँगे तो वो है राज्य में मैनुअल ऑफ़ गवर्नमेंट एक्ट किसका दस्तावेज़ है? तो ये है कुली बेगार का। राज्य वृक्ष बुरांस की औसत ऊंचाई 20 से 25 फीट। उत्तराखंड का कौन सा जिला सबसे दक्षिणतम जिला है? तो ये है हमारा उधम सिंह नगर। निम्नलिखित में से कौन सी झील चमोली में स्थित है? तो ये है खिड़ाताल चमोली में है। बोक्सा जनजाति सर्वप्रथम किस स्थान पर आकर बसी? बनबसा में। स्वामी विवेकानंद द्वारा प्रबुद्ध भारत पत्रिका का संपादन किया गया, वो है मायावती में किया गया था। सांगलोचा दर्रा किस ज़िले में है? तो ये है आपका उत्तरकाशी में। अल्मोड़ा से कुमाऊं राजपूत शीर्षक नाम के अखबार कब निकाला गया? तो 15 फरवरी 1948। ये हमारा उत्तराखंड के क्वेश्चन हो गया था। अब हमारे क्वेश्चन आएँगे सामान्य अध्ययन, यानी जो जी के जी एस के क्वेश्चन होते हैं वो। इकसठवां क्वेश्चन है, गणतंत्र का क्या अर्थ होता है? यानी जहाँ राज्य का प्रमुख निर्वाचित होता है वो है गणतंत्र। उन विशिष्ट विषयों पर जिनका केंद्रीय राज्य समवर्ती सूची में उल्लेख न हो, निम्न में से कौन सी विधि का निर्माण कर सकता है? तो ये केवल संसद का निर्माण कर सकता है। सीपीयू का अर्थ है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। चौसठवां क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी एक ग्रीन हाउस गैस नहीं है? तो हीलियम ग्रीन हाउस गैस नहीं है। भारत में किस राज्य में जनसंख्या घनत्व सबसे कम है? तो वो है अरुणाचल प्रदेश। दक्षिण भारत के अलवार थे, वो है संत। भद्रा वन्य जीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? तो ये हमारा कर्नाटक में है।
निम्नलिखित में से किस शहर में स्वतंत्रता सेनानी चंद्रशेखर आज़ाद ने ब्रिटिश पुलिस द्वारा घिर जाने पर खुद को गोली मार दी? तो वो इलाहाबाद है। सिक्सटी नाइनवा क्वेश्चन है हमारा, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का समागम अरब सागर में किया जाता है? अरब सागर में होता है तो वो है नर्मदा नदी। सत्तर क्वेश्चन है, महात्मा गांधी ने राष्ट्र, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को निम्नलिखित सत्रों में से किसकी अध्यक्षता की थी? तो 1924 में बेलग्राम। चटगांव आंदोलन का सर्वाधिक सक्रिय नेता था सूर्य सेन। कमजोर हवाओं वाले प्रदेश को कहा जाता है डोलड्रम। तिहत्तरवां क्वेश्चन है, मदर टेरेसा को नोबेल पुरस्कार कब प्रदान किया गया? तो ये किया, इनमें से जो अभी ऑप्शन है उन्नीस सौ इक्यानवे भी गलत है, एट्टी नाइन भी गलत है, सेवेंटी, इसमें नन ऑफ these हैं। तो आप लोग इसको कमेंट करके बता सकते हैं कि मदर टेरेसा को नोबेल पुरस्कार कब प्रदान किया गया था। यह आप सभी लोगों के लिए क्वेश्चन है, इसका आंसर मैं आप लोगों को फिर दूसरी वीडियो में बीच में बता दूंगी ढूंढ के। चौहत्तरवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर गुजरती है? तो वो है ताप्ती नदी। रेपो टेस्ट का तात्पर्य है वह दर जिस पर रिजर्व बैंक कमर्शियल बैंकों पर पैसा देता है, वो है रेपो रेट। छिहत्तरवां क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री जनधन योजना की शुरुआत, तो ये हुई थी 28 अगस्त 2014। सतहत्तरवां क्वेश्चन है, स्थानीय निकायों की कार्यप्रणाली के संबंध में एल एम सिंघवी समिति का गठन, ये है उन्नीस सौ छियासी। राज्य का राज्यपाल पूर्ण रूप से उत्तरदायी होता है तो राष्ट्रपति के लिए। भारत में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना किस वर्ष हुई? ये हुई उन्नीस सौ तिरानबे। छत्तीसगढ़ की बेलाडेना खान प्रसिद्ध है तो यह है लौह अयस्क के लिए। कृषि मूल्य आयोगों की स्थापना उन्नीस सौ पैंसठ। उन्नीस सौ सत्तानवे में विश्व पर्यावरण सम्मेलन कहाँ आयोजित हुआ? तो ये हुआ था क्योटो में। अंतर्राष्ट्रीय मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो 10 दिसंबर। किसने व्यक्तिगत सत्याग्रह आरंभ किया? महात्मा गांधी जी ने। आर्य समाज की शुरुआत हुई तो दयानंद सरस्वती द्वारा हुई थी। और 2023 का बुकर पुरस्कार किसे दिया गया? ये करंट अफेयर का क्वेश्चन है, जिसमें इसका सही आंसर है जॉर्जी गोस्पोडिनोव। सत्तासी क्वेश्चन है, बांग्लादेश के वर्तमान प्रधानमंत्री का नाम शेख हसीना। अट्ठासी है, सतत विकास रिपोर्ट एसडीआर 2023 में भारत की कौन सी रैंकिंग है? तो भारत की रैंकिंग है इसमें एक सौ बारहवीं। प्रथम कर्नाटक युद्ध कब हुआ था? तो ये हुआ था सत्रह सौ छियाल सत्रह सौ छियालीस से सत्रह सौ अड़तालीस तक। नब्बे क्वेश्चन है, शिवाजी के प्रशासन में पेशवा किसे कहा जाता था? तो मुख्यमंत्री को पेशवा कहा जाता था। इसमें हमने सामान्य बुद्धिमत्ता और तर्क शक्ति वाले क्वेश्चन भी रख रखे हैं, जिसमें कि आप लोग इनका, मैं इसको पीडीएफ में भी डाल दूंगी तो आप वहां से भी देख सकते हैं ये वाले क्वेश्चन। एक बार मैं आपको सारे दिखा देती हूँ।
तो इसमें ये पूरे सौ क्वेश्चन इसमें कंप्लीट हैं। ऐसे ही हम जो पेपर प्रैक्टिस सेट हैं वो मैं अपने चैनल पे धीरे धीरे अपलोड करती रहूँगी। आप मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। इसमें से अगर कोई क्वेश्चन गलत होगा या फिर मैंने किसी का आंसर गलत बता दिया है तो आप लोग ज़रूर कमेंट करके मुझे बता सकते हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।